नमस्कार दोस्तों, आप सभी का welcome है पीएस क्लासेस में। जैसा कि आप जानते हैं, सबसे विश्वसनीय और प्रमाणिक सूचना लेकर के पीएस क्लासेस प्रयागराज से प्रेजेंट होता है। तो ऐसे में दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं, आज की बड़ी अपडेट क्या है, सभी शिक्षक भर्तियां हो गया ऐलान। दोस्तों नया शिक्षा आयोग गठन के बारे में बात करेंगे और यूपी टीजीटी पीजीटी शिक्षक भर्ती परीक्षा कब तक, स्टाफ नर्स के दो हज़ार पाँच सौ चालीस पदों पर भर्ती का आदेश जारी हो गया है और नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की क्या सूचना है, इस पर हम बात करेंगे। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, राइट साइड बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं सभी शिक्षक भर्तियां हो गया ऐलान, नया शिक्षा आयोग के गठन के बारे में क्या बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है। जैसा दोस्तों आपको बता देना चाहते हैं, सीधे आपको ले चलते हैं आपके मुख्य बिंदु पर। यहाँ पर देखिए, देख सकते हैं कि मानसून सत्र में शिक्षा आयोग अधिनियम पारित करा मांगी भर्ती। दोस्तों आपको बता दें कि बेसिक से लेकर उच्च एवं तकनीकी शिक्षण संस्थानों में शिक्षक भर्ती के लिए उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन में देरी को देखते हुए प्रतियोगियों में नाराजगी बढ़ती जा रही है। प्रतियोगी चाहते हैं कि सात अगस्त से शुरू हो रहे मानसून सत्र में सरकार नए आयोग का अधिनियम पारित कराए। इसके लिए संयुक्त युवा मोर्चा के दो अगस्त से धरने के क्रम में प्रशिक्षित मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष रजत सिंह ने मुख्यमंत्री को पत्र भेजा है। तीन जनवरी दो हज़ार तेईस को नए शिक्षा आयोग के गठन के निर्देश मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने दिए थे। प्रतियोगियों का कहना है कि इसके गठन की प्रक्रिया तो चल रही है, लेकिन इस संबंध में तैयार किए गए प्रारूप को कैबिनेट द्वारा स्वीकृति नहीं दी गई है। ऐसे में मानसून सत्र में उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग अधिनियम दो हज़ार उन्नीस में संशोधन कर नए आयोग का गठन होना संभव नहीं है। प्रतियोगी मांग कर रहे हैं कि प्रक्रिया तेजी से पूरी कर मानसून सत्र में अधिनियम पारित किया जाए ताकि शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया शुरू होकर आम चुनाव आचार संहिता के पहले पूरी की जा सके। तो दोस्तों एक बड़े पैमाने पर आंदोलन होने वाला है। तमाम छात्र जो है एकजुट हो गए हैं, तमाम छात्र मोर्चा एकजुट हो गए हैं और आप देख सकते हैं कि आज के शिक्षा जगत की खबरों में ये खबरें प्रमुखता से छाई हुई है। देखिए यहाँ पर भी वही बात लिखी गई है कि आयोग के गठन के लिए मुख्यमंत्री को लिखा पत्र। और इसी के साथ दोस्तों हम बात करेंगे, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं एक बड़ी अपडेट निकल करके आई है। स्टाफ नर्स के दो हज़ार पाँच सौ चालीस पदों समेत दो हज़ार छह सौ अड़तालीस पदों पर भर्ती अगस्त में शुरू हो रही है। स्टाफ नर्स एथो एलोपैथी और आयुर्वेद के दो हज़ार पाँच सौ चालीस पदों पर अगले महीने भर्ती प्रक्रिया शुरू होगी। इसी के साथ ही सहायक नगर नियोजक, होम्योपैथिक अधिकारी, प्रोफेसर, उपनिदेशक और सहायक रसायन के पदों पर भी भर्ती होगी। भर्ती का विज्ञापन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से जारी किया जाएगा। और इसी के साथ दोस्तों ये भी बताया गया कि स्टाफ नर्स पुरुष महिला एलोपैथी के दो हज़ार दो सौ चालीस पदों पर भर्ती होनी है। इसके अलावा स्टाफ नर्स आयुर्वेद के तीन सौ पदों पर भी भर्ती होगी। आयोग के परीक्षा नियंत्रण अजय कुमार तिवारी ने बताया कि इन पदों का अधियाचन आ चुका है, भर्ती का विज्ञापन जारी करने के लिए काम चल रहा है। प्रक्रिया पूरी होते ही आयोग की वेबसाइट पर विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। लेकिन दोस्तों इसमें बात करते हैं कि जो लोक सेवा आयोग के द्वारा जो कैलेंडर जारी किया गया है भर्तियों का, इसमें आपके एल टी ग्रेड की वैकेंसी का कहीं पर जिक्र नहीं है। लेकिन दोस्तों आप जानते हैं जैसा कि सरकार जो चाहेगी वो हो सकता है। जब भी आपकी वैकेंसी आनी रही अलग से इसकी डेट जारी कर दी जाएगी। और इसी के साथ देखिए आप देख सकते हैं आर सी ए टी में कई पदों पर निकली भर्ती, एक सौ पचास पद हैं, अप्रेंटिसशिप के लिए करें आवेदन। और दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर स्टाफ नर्स के दो हज़ार पाँच सौ चालीस पदों पर होगी भर्ती। इसमें क्या क्या भर्तियाँ हैं उसके बारे में भी पूरा बताया गया है। और सहायक नगर नियोजन परीक्षा के बारे में है, स्टाफ नर्स परीक्षा है, स्टाफ नर्स आयुर्वेद परीक्षा है, भूतत्व एवं खनिकर्म का है, उत्तर प्रदेश आयुष होम्योपैथी है और उत्तर प्रदेश आयुष होम्योपैथी के साथ ही साथ आप देख सकते हैं आर ओ आर ओ समेत अन्य बड़ी भर्तियां भी जल्द आने के आसार हैं। तो दोस्तों आज के समाचार पत्रों में अगर हम बात करें तो प्रमुखता से आपके नया शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन को उठाया गया है और तमाम जो है शिक्षक साथी जो हैं, आ, कहा जाए तो तमाम जो है शिक्षक संगठन जो हैं वो इस पर अपनी मांग उठा रहे हैं और बहुत जल्द जो है इस पर कोई बड़ा डिसीजन आने वाला है। तो आप सभी अपनी तैयारी में लगे रहें। विश्वसनीय सूचना पाने के लिए अगर अभी तक भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Thanks for watching my video.